एक झूठ के लिए सौ झूठ। गोविंद माधोपुर के ज़मींदार राय साहब का खानदानी नौकर था। उसका बाप इसी हवेली का सेवा करता करता वैकुंठ सिधार गया। तब वह बहुत छोटा था और बीमार माँ के सिवा दुनिया में उसका अपना कोई न था। इसलिए राय साहब ने तरस खाकर उसे अपने यहाँ पाला पोसा और जब वह बड़ा हुआ तो उसे बाप की जगह पर नौकरी भी दे दी। अब वह अठारह साल का जवान हो चुका था। राय साहब गोविंद को बहुत प्यार से रखते थे और कभी उससे कोई गलती हो जाती तो बेटे की तरह उसे समझा देते थे। एक बार राय साहब ने गोविंद को एक काम सौंपा। अगली पूर्णिमा के दिन राय साहब की बेटी और पड़ोसी गांव के ज़मींदार के बेटे का रिश्ता पक्का करने की रस्म निश्चित हुई थी, पर कुछ कारणों से मुहूर्त कुछ दिनों के लिए टल गया था। यही खबर अपने होने वाले समधी को पहुंचाने के लिए गोविंद को समझाकर भेज दिया और स्वयं किसी काम से शहर चले गए। गोविंद जब उस गांव में जाने के लिए तैयार हुआ तो राय साहब के दीवान तथा रानीवास के लोगों ने कई तरह के काम सौंप दिए। उन कामों को करने में काफ़ी समय लग गया और सूर्यास्त होने में कुछ ही देर रह गई। पड़ोस के गांव का रास्ता उबड़ खाबड़ था और अंधेरा होने से पूर्व जाकर वापस आना संभव नहीं था, लेकिन मालिक का संदेश पहुंचाना भी ज़रूरी था। इसलिए गोविंद तय नहीं कर पा रहा था कि क्या करे। उसे चिंतित देखकर बूढ़ा नौकर मोती उसके पास आया और बोला, सूरज डूबने ही वाला है और जाते जाते अंधेरा हो जाएगा। रात में बिच्छू सांप का खतरा है, इसलिए आज रुक जाओ। रस्म में अभी भी चार दिन बाकी है। कल बीमारी का बहाना बनाकर छुट्टी ले लेना और जाकर समाचार दे आना। शहर से लौटकर यदि राय साहब पूछे तो बता देना कि समाचार दे आया हूँ। यह सलाह गोविंद को अच्छी लगी, क्योंकि इससे उसका वर्तमान संकट टल गया। लेकिन मन में यह बराबर खटकता रहा कि मालिक उसका झूठ पकड़ लेंगे तो क्या होगा। राय साहब ने शहर से आते ही पूछा, गोविंद, क्या तुमने खबर पहुंचा दी? जी हाँ मालिक, गोविंद ने झट उत्तर दिया। राय साहब ने फिर पूछा, तुमने यह खबर जमींदार को दी या घर में किसी और को दी? मालिक, जमींदार साहब घर पर ही थे, उन्हीं को यह समाचार दे आया हूँ। गोविंद ने बिना सोचे समझे बता दिया। यह खबर सुनकर जमींदार साहब ने क्या कहा? राय साहब ने पुनः प्रश्न किया। अच्छी बात है, उनके अनुसार ही करेंगे, यही उत्तर दिया उन्होंने। मालिक, गोविंद निसंकोच बोला, मैंने सुना है कि उस गांव के रास्ते में पड़ने वाली नदी में बाढ़ आ गई है। तुम उस गांव में किस रास्ते से गए?
गोविंद बेझिझक बोला, मालिक, मैं तैरना जानता हूँ, तैर कर नदी पार कर गया, लौटते समय डोंगी से आ गया। राय साहब गोविंद के हर उत्तर पर सिर हिला रहे थे। गोविंद समझ रहा था कि उसकी बात पर मालिक को बिल्कुल शक नहीं हो रहा है। राय साहब ने पुनः प्रश्न किया, जमींदार साहब का बेटा कल ही अपने मामा के गांव से लौटने वाला था, क्या वह लौट कर आ गया? जी हाँ मालिक, छोटे जमींदार साहब वही थे, वे कब लौटे मुझे नहीं मालूम, गोविंद ने झट उत्तर दिया। अच्छा सुनो, जमींदार साहब की हवेली के पिछवाड़े में एक आम का पेड़ है, क्या उसमें मंजर लग गई है? राज साहब पूछते जा रहे थे। गोविंद भी सारे सवालों का जवाब ऐसे दिया जा रहा था मानो उसे मालूम था कि राय साहब क्या क्या प्रश्न करेंगे और उनका हल उसने पहले से निकाल लिया हो। लेकिन इस प्रश्न को सुनकर थोड़ा अटका। उसने तुरंत अपना दिमाग लड़ाया। मंजर लगने का यह मौसम था ही, इसलिए मंजर ज़रूर लगी होगी। बस यह विचार आते ही उसने झट कहा, मालिक, बस मंजर लगने ही वाली थी। गोविंद अब घबराने लगा कि अगला सवाल पता नहीं मालिक क्या पूछ बैठे, इसलिए वह अब राय साहब से पिंड छुड़ाना चाहता था। लेकिन राय साहब ने वही पड़ी हुई कुर्सी पर बैठते हुए अगला सवाल किया, मैंने सुना है कि जमींदार साहब की मटमौले रंग की गाय बीमार पड़ गई है, अब कैसी है? इस प्रश्न का उत्तर क्या दे, गोविंद समझ नहीं सका। उसने सोचा कि जमींदार साहब बीमार गाय को बिना इलाज के छोड़ तो देंगे नहीं और इलाज होगा तो ठीक भी हो जाएगी, इसलिए उसने झट उत्तर दिया, मालिक, अब तो गाय बिल्कुल चंगी हो गई है। राय साहब भी यह देखना चाहते थे कि गोविंद के झूठ का खजाना कितना बड़ा है, इसलिए मुस्कुराते हुए उन्होंने फिर पूछा, अच्छा गोविंद, यह तो बताओ, तुमने वहाँ खाना खाया या नहीं? उसने सोचा कि यदि वह कह दे कि खाना नहीं खाया तो जमींदार साहब के लिए यह अपमान की बात होगी, इसलिए वह सोचकर बोला, आपके समधी साहब ने बहुत बढ़िया खाना खिलाया मालिक। अब वह झूठ बोलते बोलते तंग आ गया था, इसलिए डरते हुए उसने पूछा, अब मैं घर जाऊं मालिक? राय साहब ने कड़ी नज़र से उसकी ओर देखते हुए कहा, अरे गोविंद, तुमने झूठ बोलना कब से सीख लिया? यह सवाल सुनकर गोविंद समझ गया कि मालिक ने उसका झूठ पकड़ लिया है, इसलिए वह डर से थर थर कांपने लगा। लेकिन राय साहब मुस्कुराते हुए बोले, हो सकता है कि किसी कारण से खबर पहुंचाने में तुम उस गांव में ना जा सके तो यही बात तुम पहले बता देते, मैं तुम्हें कल भेज देता, लेकिन तुमने झूठ क्यों कहा? और एक झूठ को सच बनाने के लिए झूठ का खजाना गढ़ना पड़ा। यह बात तो अब तुम भली भांति समझ गए होंगे।
गोविंद इसके उत्तर में सिर झुकाकर हाथ जोड़े सिर्फ कांपता रहा। शहर में ही अचानक मुझे जमींदार साहब मिल गए। मैंने मुहूर्त के बदलने का समाचार उन्हें बता दिया, लेकिन तुमने कहा कि जमींदार साहब गांव में हैं। तभी मैं समझ गया कि तुम झूठ बोल रहे हो। जब मैंने नदी में बाढ़ आने की बात कही तो तुमने उसे सच मान लिया। क्या तुम्हें नहीं मालूम कि नदी आजकल सूखी हुई है? राय साहब ने प्यार से समझाते हुए पूछा। नहीं मालिक, कई दिनों से मैं नदी की ओर नहीं जा सका, गोविंद ने कांपते स्वर में उत्तर दिए। यह सुनकर राय साहब खिलखिलाकर हंस पड़े और बोले, जमींदार साहब का बेटा अभी मामा के यहाँ से आया नहीं। उनके घर के पिछवाड़े में आम का पेड़ भी नहीं है, वहाँ सिर्फ नीम का पेड़ है और मटमौले रंग की गाय। यह सब झूठ है। गोविंद का झुका हुआ सिर झुका ही रह गया। राय साहब कुर्सी से उठते हुए गोविंद को डांट कर बोले, आज से फिर कभी झूठ नहीं बोलना। झूठ अंगार के समान है, यह फैलता ही चला जाएगा और सब कुछ जलाकर राख कर देगा। गोविंद हाथ जोड़कर बोला, माफ़ कर दीजिए मालिक, मैंने यह सोचकर झूठ कहा कि सच्ची बात बताऊंगा तो आप नाराज़ हो जाएंगे। भविष्य में मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा मालिक। अच्छी बात है, मालकिन से मांग कर खाना खा लो और घर चले जाओ, राय साहब ने बड़े वात्सल्य भाव से कहा।